नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी एस्पिरेंट्स का इस Iconic Aspirant पे। साथी कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि सभी लोग अच्छे होंगे और अपने तैयारी को बहुत अच्छे ढंग से कर रहे होंगे। प्यारे साथियों, आप सभी को कहीं ना कहीं बहुत दिनों से इंतज़ार था कि CTET 2023 का जो दिसंबर में होने वाला पेपर है, इसका नोटिस कब जारी किया जाएगा, कब एग्ज़ाम लिया जाएगा, क्या बदलाव होंगे, इन सभी चीज़ों को लेकर। प्यारे साथी, नोटिस जारी कर दिया गया है और इसमें हम पूरा आज बात करेंगे कि इस नोटिस में क्या-क्या नया जारी किया गया है, क्या बदलाव है और क्या नहीं, कैसे इस बार एग्जाम होगा, इन सभी चीज़ों पे बात करेंगे। तो पूरा वीडियो को जरूर देखिएगा। और इस बार सबसे नया चीज़ देखने को क्या मिला है, तो देखिए यहाँ पे आज ही नोटिस जारी किया गया है और आज के आज ही दिन क्या किया है, तो अप्लाई के लिए भी पोर्टल खोल दिया गया है। अर्थात आज 3 नवंबर है तो 3 नवंबर से ही जो है आपका पोर्टल खुल चुका है। लेकिन हाँ, याद रखिएगा, इससे पहले आप इसमें जानकारी ले लीजिए कि इसमें बदलाव क्या-क्या किए गए हैं। चलिए हम बात करते हैं एक एक करके। देखिए यहाँ पे तीन आप नोटिस देख रहे होंगे। एक है आपका पब्लिक नोटिस, जो कि आपका यह 2 तारीख को यह जारी किया गया था। दूसरा है इंफॉर्मेशन, अ, बुलेटिन सीटेट, जो कि जनवरी 2024 के लिए है। यहाँ पे दो चीज़ें हैं जो कि हम आपसे बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे पब्लिक नोटिस पे। पब्लिक नोटिस क्या है, चलिए इसको डाउनलोड करते हैं और आपको हम दिखाते हैं। यहाँ पे देखिए डाउनलोड है मेरे पास, तो इसलिए हम डाउनलोड नहीं, यहाँ पे आपको लॉगिन करके यहाँ पे डायरेक्ट दिखा देते हैं। देखिए थोड़ा सा एक सेकंड वेट कीजिएगा तो आपको दिख जाएगा। देखिए यहाँ पे खुल चुका है और यहाँ देखिए प्यारे साथी, यहाँ पे देखिए आपका क्या इस नोटिस में जारी किया गया है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, जो कि यहाँ पे आपको एग्ज़ाम का डेट भी घोषित कर दिया गया है 21/1/2024। तो सबसे खुशी की बात यहाँ पे है सारे के सारे सीटेट के विद्यार्थियों के लिए जो दिसंबर का इंतजार कर रहे थे, दिसंबर में पेपर होगा, अब आपके लिए एक महीना और एक्स्ट्रा मिल गया है। अर्थात अब आपका पेपर 23 में नहीं बल्कि 24 में होगा। 21 तारीख को, 21 जनवरी को 2024, जो कि रविवार का दिन है, इसी दिन आपका पेपर होगा। ठीक है, जो कि 18वां संस्करण आयोजित किया जाएगा और कुल जो यह परीक्षा है साथी, देश भर के 135 शहरों में आयोजित की जाएगी। क्लियर है इन सभी बातों को तो हम आपको बता दिए हैं। वैसे आप लोग नोटिस को पढ़ लीजिएगा, नहीं तो हम पीडीएफ पे आपको टेलीग्राम पे दे देंगे, वहां देख लीजिएगा। अब हम नेक्स्ट क्या बात करेंगे, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो यह आयोजित होने वाली परीक्षाएं हैं, इस परीक्षा के जो पाठ्यक्रम होंगे, Syllabus, भाषा, पात्रता, जितने भी एलिजिबिलिटीज जो भी होंगे, इन सभी की जानकारी हमें कहाँ मिलेगा, तो सीटेट के ऑफिशियल साइट जो कि आप यहाँ देखिए, इसी पे मिलेगा।
ठीक है ना। चलिए बात करते हैं आपके जो आवेदन की जो तिथि है वह भी आपको दे दिया गया है, जो कि 3 नवंबर से शुरू होगा और आपका 23 नवंबर तक यह भरा जाएगा, ठीक है। यह बात आप लोग याद रखेंगे, 3 नवंबर मतलब आज के दिन ही, जब हम वीडियो बना रहे हैं उसी दिन से। लेकिन इससे पहले थोड़ा सा आप लोग पढ़ लीजिएगा क्या पढ़ना है, चलिए दिखाते हैं। उससे पहले थोड़ा सा आप लोग यहाँ देख लीजिए साथी, अप्लाई कैसे करना है। जो नए अभ्यर्थी होंगे उनको थोड़ा सा ये चीज़ सीखना होगा, जो पुराने अभ्यर्थी होंगे उनको तो पता ही होगा। तो अप्लाई करना कैसे है, उसके बाद हम रूल्स पे बात करेंगे कि क्या-क्या बदलाव किए गए हैं और क्या-क्या नहीं। सबसे पहले आप अप्लाई पे टिपेंगे, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आपके समक्ष कुछ इस प्रकार का रेफरेंस आएगा। फिर आप अप्लाई फॉर CTET 2024 पे क्लिक कीजिएगा, ठीक है ना। यहाँ पे क्लिक कर दिए तो यहाँ देखिए आपके सामने कुछ इस प्रकार से खुल जाएगा। अब अगर आप नया स्टूडेंट हैं तो न्यू रजिस्ट्रेशन यहाँ देखिए इस पे अप्लाई करेंगे, ठीक है ना। अगर आप न्यू स्टूडेंट हैं तो ठीक है, यहाँ पे अप्लाई करेंगे आप, तो आप जब अप्लाई करेंगे तो इस प्रकार से रेफरेंस खुलेगा और ये तीन स्टेप में आपका क्या होगा, अप्लाई होगा। फिर आप डाउनलोड बुलेटिन टिपेंगे और यहाँ पे क्लियर होगा, ठीक है ना। चलिए हम बात करते हैं उसके बाद जो पुराने अभ्यर्थी हैं उनको क्या करना है, उनके लिए उनके लिए क्या करना है ध्यान दीजिएगा। वहाँ पे कुछ खास नहीं करना है उनको, बस उनका जो रजिस्ट्रेशन पासवर्ड है वो डालेंगे और उसके बाद वो फॉर्म को फिलअप करेंगे। अब हम बात करेंगे डाउनलोड इन्फॉर्मेशन जो बुलेटिन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस पर हम अगर बात करना चाहें तो यहाँ ध्यान दीजिएगा कि इस पर अगर हम बात करना चाहें, चलिए देखिए यहाँ पे देखिए साथी, यह डाउनलोड बुलेटिन हो चुका है, जो कि सारे के सारे सीटेट का जो रूल्स है, जितने भी बदलाव है, जो भी कुछ है, इसमें आपको मिलने वाला है। अब हम बात करें यहाँ इंफॉर्मेशन बुलेटिन जो कि सीटेट जनवरी 2024 के नाम से यह जारी किया गया है। इसमें क्या-क्या बात की गई है उससे पहले आप देखें यहाँ फिर से कि आपका जो है 3 नवंबर से लेकर 23 नवंबर तक आपका आवेदन का जो तिथि है यह है, और आपका 21 जनवरी 2024 को जो है इसका आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा। चलिए हम बात करें अब इम्पोर्टेंट बातों पे। प्यारे साथी यहाँ पे देख लीजिए आप सभी लोग की जो आपका Eligibility है ये सब क्या-क्या है, कैसे आपको भरना है, ये सब आप लोग देख लीजिए। जो नए बदलाव हुए हैं हम उस पर बात करेंगे खास करके, ठीक है ना। यहाँ देख लीजिए कि फीस का जो कैटे होगा कैटेगरीज वाइज वो क्या होगा, तो जनरल ओबीसी वाले जो बच्चे होंगे उनके लिए पेपर वन के लिए 1000 और पेपर दोनों के लिए अगर हम बात कर लें तो उनके लिए 1200 लगेगा। मतलब कि पेपर वन देना है तो 1000 जमा करना होगा आपको, और पेपर दो देना है तो 1200, मतलब टोटल कितना हो गया 2200। वहीं हम रिजर्व कैटेगरी के बच्चों की बात करें, अगर एस सी एस टी ये सब जो हैंडीकैप वगैरह बच्चे हैं उनके लिए, तो उनको जो पेपर वन देना है उनको 500 और पेपर टू के लिए 600, मतलब 1100 रुपया उनको पे करना होगा दोनों के लिए। अगर एक देना है तो आपको एक ही करना है। चलिए ये तो हो गया, ये तो इम्पोर्टेंट नहीं था, इम्पोर्टेंट जो है वहाँ पर हम बात करेंगे।
इंपॉर्टेंट क्या क्या है यहाँ पे देखिएगा। फीस वगैरह की हम बात कर चुके हैं कैटेगरी वाइज, तो वहाँ पे आप लोग बेफिक्र रहें फीस को लेकर। हमको क्या बात करना था आज के, यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे कह रहा है a candidate can apply the central teaching eligibility test online by blogging on CTET official website. मतलब अब जब भी अप्लाई करें तो आप इधर उधर की चीज़ों पे नहीं अप्लाई करें। जैसे बहुत सारा यूट्यूबर होते हैं जो अपने अपने लिंक दे देते हैं, तो इस तरह की चीज़ों को नहीं करेंगे, वरना क्या होगा तो सीट जो आपका ऑफिशियल साइट है, आपका जो आधिकारिक साइट है, यह इस चीज़ का गारंटी नहीं लेती है। इस बात को थोड़ा आप स्पष्ट रूप से याद रखेंगे, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ हमें याद रखना है। अब सबसे महत्वपूर्ण जो यहाँ Eligibility की बात की जाए तो Eligibility जो अगर हम बात कर ले तो आपको पता ही होगा कि 11 अगस्त की जो घटना, 11 अगस्त 2023 की जो घटना है काफ़ी महत्वपूर्ण है। उस परिस्थिति को देखते हुए यहाँ पे Eligibility जो टेस्ट है इसको ध्यान में रखना होगा। क्या कहता है यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, the minimum qualification for appearing in the CTET are as notified by NCTE. The candidate are advised to visit the website of NCTE को कह रहा है। देखिए कहता क्या है यहाँ पे साफ साफ जो सीबीएसई है, जो सीटेट जो लेने वाला एग्जाम है, संस्था है, वो कह रहा है कि अपना पलड़ा साफ साफ झाड़ रहा है। वो कह रहा है कि बच्चे, वो बच्चे जो सीटेट के एग्जाम देने वाले हैं वो अपना योग्यता को कहाँ निर्धारण कर लें, तो वहाँ पे जाकर जहाँ की एनसीटीई के वेबसाइट पर, एनसीटी का जो वेबसाइट है वहाँ पे जो भी इस चीज़ को नियम को लेकर जो भी चीज़ दिए हुए हैं हम उसी चीज़ को मानेंगे। सीधा सीधा ही यह कहता है, उसके लिए हम कोई पात्र, हम कोई जवाबदेही नहीं होंगे। तो बच्चों से कहा जा रहा है कि अपने, अ, आप चीज़ों को, अपने क्वालिफिकेशन को, अपने सारे के सारे चीज़ों को आप उस वेबसाइट पर पहले देख लें, फिर आप जाकर क्या करें, फॉर्म को भरें। यहाँ पे कुछ रूल्स हैं जो कि आपके लिए है, आप लोग पीडीएफ में जरूर देखिएगा तभी आप फॉर्म भरिएगा। The minimum qualification for teaching staff should be accordance with the following, जो कि आपको अलग-अलग, अ, कुछ दिए गए हैं, इसमें खास कुछ नहीं है इसलिए हम उतना नहीं आपको लेकर चलेंगे। हाँ, नोट में कुछ यहाँ पे है जो कि यहाँ देख लीजिएगा, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे पेपर वन के लिए जो Syllabus होगा वही Syllabus है कि सीडीपी होगा आपका, लैंग्वेज पेपर होगा आपका पेपर वन और पेपर टू, उसके बाद मैथमेटिक्स होगा और इन्वायरमेंटल होगा, ठीक है, जो कि दो डेढ़ सौ मार्क्स का एमसीक्यू फॉर्म में होगा इस प्रकार से। उसी प्रकार से अगर हम पेपर टू की बात कर लें तो उनके लिए भी इसी प्रकार से होंगे। यहाँ देखिए पेपर टू के लिए आपका सीडीपी होगा, पेपर वन पेपर टू जो कि लैंग्वेज होगा, मैथमेटिक्स और साइंस होंगे, और इसमें आपका फिर साइंस या फिर आपका अगर मैथ के टीचर बनने वाले हैं तो मैथ और साइंस होगा, अगर आप सोशल स्टडी के टीचर बनने वाले हैं तो सोशल साइंस होगा, ठीक है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख लीजिए, ठीक है ना। ये भी आपका डेढ़ सौ मार्क्स का होगा, डेढ़ सौ क्वेश्चन होगा डेढ़ सौ मार्क्स का, ठीक है। तो ये सारे के सारे इन्फॉर्मेशन तो हम दे ही चुके हैं आपको। और भी कुछ ही क्वेश्चन हो तो आप लोग अपना क्वेश्चन को रखिएगा, हम ज़रूर उसका रिप्लाई देंगे। ठीक है, कुछ खास इसमें बदलाव किया गया नहीं है, बस बदलाव यही है कि जो इस पर एग्ज़ाम होगा वो क्या होगा, तो वो अलट पलट कर दिया गया है। उसी को हम ढूंढ रहे हैं, वो कहाँ गया थोड़ा सा देख लेते। हाँ चलिए देखिए यहाँ पे मिल गया है आपका schedule and mode of examination. जो एग्जामिनेशन है इस बार बदलाव किए गए हैं। क्या किए गए हैं बदलाव? सबसे पहले तो यहाँ पे आप डेट को याद ही रखिएगा कि 21 तारीख को, 21 जनवरी को आपका रविवार दिन है, इस दिन आपका एग्जाम लिया जाएगा। बदलाव क्या किए गए हैं, तो सबसे पहले जो है आपका पेपर टू का एग्जाम होगा। ठीक है, पेपर टू जो विद्यार्थी देने वाले हैं उनका एग्जाम अब सुबह में होगा इस बार, जो कि साढ़े नौ से आपका टाइमिंग बारह बजे तक होगा। ठीक है, और पेपर टू जो है उसके बाद होगा, जो कि दो बजे से साढ़े चार बजे होगा। ये पहले क्या होता था, तो पहले यह जो होता था पेपर वन पहले होता था, फिर पेपर टू होता था। तो इस बार कुछ यही बदलाव हुआ है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। याद रखिएगा पेपर जो है आपका ऑफलाइन होगा। फिर से बोल रहे हैं, कोई अफवाह में नहीं जीना है, पेपर जो है ऑफलाइन होगा। इस चीज़ को आप ध्यान में रखिए, दिमाग में रखिए, कहीं भी रखिए, ठीक है ना। तो कोई भी अफवाह नहीं, कोई रील्स नहीं, इधर उधर भटकना नहीं है। रील्स को मत देखा कीजिए, यही सब भटकाव का कारण है। ठीक है, पेपर जो है यह आपका ऑफलाइन है तो ऑफलाइन ही होगा। चलिए, और कोई इन्फॉर्मेशन नहीं था, अगर कोई भी इन्फॉर्मेशन आता है तो हम आपको ज़रूर अवगत करवाएंगे। हाँ, कोई क्वेश्चन रहा हो आप सभी का तो आप लोग ज़रूर बताइएगा, ठीक है ना। तो जल्दी से जल्दी आप अपना इसमें Eligibility सब कुछ देख लीजिए, एनसीटी का जो रूल्स है उसको देख लीजिए और उसके आधार पर आप इस चीज़ को भरिए, ठीक है। चलिए आगे हम अगर बात करें तो यहाँ पे देखिए अब Syllabus दिया गया है, ठीक है। तो Syllabus हम पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे दे देंगे, आप लोग देख लीजिएगा। सारा यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज जो है Syllabus यहाँ पे जारी किए गए हैं, जो कि आप लोग देख लीजिएगा अपने अनुसार, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। अगर कोई इन्फॉर्मेशन और आता है तो हम आपको ज़रूर अवगत करवाएंगे। आ, किसी भी प्रकार का कोई प्रश्न हो तो आप लोग ज़रूर इस चीज़ को पूछिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम आज के क्लास को यहीं पे मतलब अपने वाणी को विराम देते हैं। कोई भी किसी भी प्रकार से प्रश्न हो तो आप ज़रूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।